वही गुर्गराम लोगसभा से बीजेपी प्रत्याशी राव इंदजीत ने सोहना के दो दरजन से ज्यादा गाओं का दौरा किया जहांपर समर्थकों का प्यार देखकर राव इंदजीत ने दावा किया कि इस बार 2014 से भी ज्यादा वोटों से वो जीत हांसिल करेंगे इस दौरान राव इंदजीत ने लोगों को पिछले 5 सालों में हुए विकास कारियों के बारे में भी जानकारी दी तो आपको उता दे कि राव इंदजीत कई गाउं का दौरा करने के लिए सोहना पहुंचे वे थे जहां पर उन्होंने लोगों से वोट की अपील की साथ ही उनके दौरा करवाए गए विकास कारियों का हवाला भी दिया गया और उन्होंने ये भी कहा कि गाओं वालों का जिस तरीके से प्यार मिल रहा है इससे ये साफ दिखरा है कि इस बार जो जीत है वो बिलकुल पक्की है और लोगों से वोट देने की दोरान अपील भी रावे इंदर जीत के दोरा की गई है